कानपूर में आठ पुलिस कर्मियों की हत्या करने वाला गैंस्टर विकास दूबे एंकाउंटर में आज मारा क्या यह तब हुआ जब विकास दूबे को कानपूर ला रही स्टीएफ के काफिले की गाड़ी हाथसे का शिकार हुगए और पुलिस के मुताबिक विकास दूबे ने हाथसे के दुरान भागने की कोशिश की थी जिसके बाद उसको मार गिलाया हिया विकास दूबे के एंकाउंटर पर यूपी के पूर्व सियम अखलेश यादव ने ट्वीट कर पुलिस और सरकार की कार रिप रडाली पर सवाल या निशान लगाया है अखलेश ने अपने ट्वीट में उस वाहन के दुरगटना ग्रस्त होने पर सवाल उठाए हैं जिसमें विकास दूबे को उज्जेन से कान पूर लाया गया था अखलेश ने अपने ट्वीट में लिखा कि दरसल ये कार नहीं पलती है, रास खुलने से सरकार पलटने से बचाई गई है अखलेश यादर समेट तमाम राजनेताओं ने पहले से ही इस बात पर शक जताया था कि विकास दूबे के पीछे यूपी सरकार के तमाम बड़े लोगों का संद्रक्षिन शामिल है और ऐसे में पुलिस केसका इंकाउंटर की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं नज़रा रही है प्रया यादर समेट दूपी सिर्धशनेताग्पपड़ों अवी चीत तमाम का संद्रक फ़स्टनेताश्वरों कि पुलिसे जताओंड़े यूपी झाले यूपी से ही इस दूपी से नहीं है जब जताग में में युशबा पात रहलों का सिन दोपी से घ्स आज़र का सिन